श्री गनेशा या नमाहा, नमस्कार दोस्तों, ये राशी फल चंद्र राशी पर आधारित है, चंद्रमा मन का कारक है, हमारे मन में जो भी उतार चड़ाव आते है, वो चंद्रमा की स्तिती लेकर आती है, इसलिए चंद्रमा की पोजिशन हमारे रोज के जिवन को प्रभाव ला रहे है आपका राशिफल इस दिन कैसा रहेगा दोस्तो इस दिन चंद्रमा आपकी कुंडली में पंचम भाव में गोचर करेंगे जिसके कारण इस समय में आपको अचानक से धनलाब हो सकता है गुप्त धन की प्राप्ति भी हो सकती है इस दिन आप पर धन की वर्शा होने की पूरी संभावना रहेगी आप जितना कमाते हो उससे ज़्यादा कमाने में काम्याब हो सकोगे इस समय में आपके इंकम में मुनाफ़े में आपको बड़त जरूर दिखेगी ये दिन आपके लिए काफी शुब रहेगा सेयर्स लोटरी और सट्टे में इंट्रेस्टेट लोगों के लिए भी ये दिन काफी लखी सावित हो सकता है इस समय पर चंद्रमा लाब स्थान पर दुष्टी डाल रहे है उस वज़े से हर काम में मुनाफ़ा होता नजर आ रहा है इस समय में व्यापारी काफी व्यस्त रहेंगे उच्चाईयों को छूने का मोका इस समय मे आपको मिल सकता है इस समय में नोकरी करने वाले लोग नाम और पैसा दोनों कमाएगे आपके आसपास काम करने वाले आपके सहकारी आपको सपोर्ट करते हुए नजर आएंगे इस समय में इंक्रिमेंट या किसी तरह की बोनस मिलने का योग भी बन रहा है दोस्तो अपने ज सफलता जरूर मिलेगी इस समय में मैरिड लाइफ में मधूरता आएगी प्यार और आनन भरा महोल रहेगा लव रिलेशन्शिप के लिए भी दिन बहुत बढ़िया साबित होगा चंद्रमा के पंचम भाव में होने से जो लोग सिंगल है उन्हें अच्छे और नए रिष्टे बनाने में कामयावी मिलेगी नया पार्टनर आपको इस समय में मिल सकता है जो लोग अविवाहित है उनके लिए अच्छे प्रस्थाव आने की संभावना बनी हुई है तो दिन पूरी तरह से आपके ही फेवर में रहेगा अगर इस समय में स्टूडन्स की बात करे तो इस समय में अगर कोई एक्जाम आती है तो आप उसे अच्छे से क्लियर कर पाओगे दिन आप के लिए शुब रहेगा इसका फाइदा जरूर उठाए दोस्तो संतान सुख के हिसाब से भी ये दिन काफी अच्छा जाने वाला है आपके घर में इस समय में संतान की तरब से क कोई अच्छी खबर भी सुनने को मिल सकती है और जो लोग संतान सुख से वंचित है उन्हें इस समय में संतान की प्राप्ति हो सकती है इस समय में आपकी काम करने की गति बढ़ेगी आप उत्साह और जोश में नजर आओगे इस समय में अगर आपके स्वास्त की बात करे से पर्सनल कुंडली में बाकी ग्रहों की पोजीशन कुछ इस तरह की होती है कि आपके राशीपल परिणाम में बदलाव दिख सकता है इसलिए राशी फल को एक मार्ग दर्शन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा दोस्तो सभी राशी के लोगों के लिए जीवन में आगे बढ़ने के लिए कुछ जरूरी बाते वीडियो में आगे बताई गई है तो वीडियो आगे जरूर देखे नमस्कार दोस्तो व्यक्ति को अपने जीवन में सफल होने के लिए मेहनत के साथ साथ भाग्य का साथ होना भी बहुत ही आवश्यक होता है अगर व्यक्ति का भाग्य उसका साथ देता है तो कम मेहनत में ही अधिक सफलता प्राप्त होती है परन्तु कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति की जीवन में कई ऐसी घटनाए घटित होती है जिसकी वज़े से उसको बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है और इस स्थिती में व्यक्ति को बिलकुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है दरसल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीज़े होती है जो हमारे भाग्य को प्रभावित करती है हमारे जीवन को प्रभावित करती है और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीजे नजर नहीं आती वह चीजे हमारे चारों तरफ एक अजीव सा घेरा बना कर रखती है परन्तु हम उसको नहीं देख पाते इन चीजों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकारत्मकता फैलती है जिसकी वजहे से हमें नुक्सान उठाना पड़ता है, जिसकी वजहे से हमें भारी नुक्सान उठाना पड़ता है, हम पूरी तरे से कंगाल हो सकते हैं दोस्तो काफी लोगों को इस तरह की आदत होती है, कहीं से भी बाहर से आते हैं, कहीं भी जूते चपल फेक देते हैं, कहीं पर भी उतार देते हैं, कुछ-कुछ लोग तो घर के एंट्री के में डोर के सामने ही जूते चपल डायरेक्ली उतार देते हैं, दोस्तो ध्यान रख जूते चपल हमेशा सापसूत्रे रखे, और उनको उनकी जगये पर रखे, उनके लिए एक स्थान बनाए, उस स्थान पर रखे, अगर कोई व्यवस्था हुआ sign the, बहुत ही अच्छी बात है, वहां पर उनके सूत्रा रखे, जूते चपलों को उनकी जगये पर कुछ इस तर पूरी होता है हमारे घर के चट के उपर जिन चीजों का हमें काम नहीं होता है उन्हें हम घर के चट के उपर रख देते हैं ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के चट के उपर कबार जमा दिखता है जी हाँ जो चीजे हमें लगता है आगे जाके हमारे काम में आ सकती है वो हम उपर रख देते हैं लेकिन वो चीजे तो काम में नहीं आती हमारे जीवन पर वो चीजे बहुती गहरा निगेटिव एफेक्ट डालती है इस वज़े से घर के चछत को पूरी तरे से साप रखें क्लीन रखें साथी दोस्तों हम हमेशा देखते हैं घर के उपर जाने के लिए जो सीडिया है उन सीडियों के नीचे जो जगा होती है वहाँ पर सामान हमेशा रख दिया जाता है वो जगाई ऐसी है कि सामान को खीची लेती है वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते है तो हमारी उन्नती होना बहु टेबल, पलंग, घड़ी, जाड़ू, गमला इत्या दी तो आप इन सामानों को अपने घर से तुरंथी बाहर निकाल दीजिए वरना इससे आपको बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है आपको ये चीजे कंगाल बना सकती है तो घर में ऐसी चीजों का मोजूद होना शुब नहीं माना गया है इससे धनकी देवी माता लक्षमी जी का प्रवेश घर में नहीं होता है इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है व्यक्ति के मन में चीड़-चीड़ा हट होती है और छोटी-चोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है आप जो भी कार्य करते हैं उसमें आपका मन नहीं लग पाता है इस व्यक्ति का जीवन घर में मोजूद इन चीजों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है इसलिए आपको घर में बिना काम की चीजे कूडा कचिरा नहीं रखना है दोस्तों एक और खास बात है हमारे घर में मकडी का अगर जाला है तो वो बिलकुल भी शुब नहीं है जी हाँ वो अशुब माना जाता है घर में मकडी का जाला होना अशुब है इससे आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में बदल सकते है क्योंकि मकडी अपना चाल शिकार को फसाने के लिए बनाती है हर एक चीज हमारे घर की हम पर प्रभाव डाल रही है तो इन चीजों को ध्यान में आपको रखना होगा तो दोस्तों कुछ ऐसे चोटे मोठे बदलाव करके हम हमारे जीवन में खुशिया ला सकते है तरक्की ला सकते हैं धन ला सकते हैं मा लक्षमी जी का प्रवेश हमारे घर में हो सकता है तो इन चीजों को जरूर आजमाएं इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करें धन्यवाद